हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आप लोग का स्वागत है DXB Electrical Learning में। आज मैं एक और नए वीडियो के साथ आप लोग के सामने आ गया हूं। आज का जो टॉपिक है वो Contactor Holding के बारे में है। हम Contactor को होल्डिंग कैसे करते हैं विदाउट न्यूट्रल, यानी बिना न्यूट्रल को हम Contactor को होल्डिंग कैसे करेंगे, आज हम इसी के बारे में इस वीडियो को बना रहे हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले Contactor Holding करने के लिए बिना न्यूट्रल, अगर बिना न्यूट्रल को Contactor Holding करना चाहते हैं तो वहाँ पे न्यूट्रल ना होकर 3Phase वहाँ पे लाजिम होना ज़रूरी है, ठीक है ना। उसके बाद हम बिना न्यूट्रल का Contactor Holding कर सकते हैं। सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, हम 3Phase का सप्लाई लेंगे जहाँ पे आर वाई और बी होता है, यानी रेड वायर और वाई यानी येलो वायर और ब्लू वायर होता है वहाँ पे, जहाँ से हम किसी भी एक फेज से, रेड वायर से या येलो वायर से या ब्लू वायर से, किसी भी एक फेज से हम एक वायर को निकालेंगे और निकालने के बाद जो हमारे पास जो एनसी जो पुश बटन रहेगा उसका जो एक नंबर जो टर्मिनल है, यानी उसका एक टर्मिनल में हमें लाकर कनेक्ट कर देना है। कुछ इस तरह से कनेक्ट करने के बाद उसके बाद हम क्या करेंगे, जो पुश बटन का, जो एनसी पुश बटन का दूसरा उसका जो टर्मिनल है, यानी समझ लीजिए दो नंबर जो टर्मिनल है, उससे हम एक वायर को निकालेंगे और दूसरे पुश बटन यानी एनओ पुश बटन का एक टर्मिनल में, यानी दो नंबर टर्मिनल या एक नंबर टर्मिनल मान लीजिए, इसमें हम लाकर कनेक्ट कर देंगे, यानी किसी भी एक टर्मिनल में हमें लाके कनेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसी एनओ पुश बटन से हम एक वायर को निकालेंगे और इस तरह से कुछ निकालने के बाद डायरेक्ट हमें क्या करना है, Contactor का जो ए वन जो टर्मिनल है उसमें हमें लाके कनेक्ट कर देना है। कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है। कुछ इस तरह से कनेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें इसी टर्मिनल से ए वन टर्मिनल से एक वायर को उठाएंगे और वायर को उठाने के बाद जो Contactor का जो तेरह नंबर जो टर्मिनल है, जो एनओ टर्मिनल है, वहाँ पे हमें लाकर इस तरह से कनेक्ट कर देना है। उसके बाद हमें इस तरह से कनेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, जो पुश बटन का जो ये टर्मिनल है, जो ऊपर वाला टर्मिनल है, उससे हम एक वायर को उठाएंगे। नीचे वाले टर्मिनल से नहीं उठाना है। अगर नीचे वाले टर्मिनल से अगर आप उठाएंगे तो Contactor ये काम नहीं करेगा, ये ऊपर वाले टर्मिनल से उठाना है, ठीक है ना, यहाँ से उठाना है, यानी आउटपुट टर्मिनल से उठाएंगे और यहाँ पे जो तेरह नंबर जो टर्मिनल है यानी एनओ टर्मिनल है जो Contactor का, उसमें हमें लाके कनेक्ट कर देना है। उसके बाद हमें क्या करना है, अब यहाँ पे एक टर्मिनल बच जाता है, जो Contactor का जो ए टू टर्मिनल है वो बच जाता है। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ से अभी दो फेस हमारे पास अभी बाकी है। हम रेड वायर से हम हम रेड वायर से एक वायर हमने ले लिया ऑलरेडी। अब यहाँ से येलो वायर या ब्लू वायर से हमें एक सप्लाई लेना पड़ेगा, यानी Contactor Holding के लिए ए टू में देने के लिए। उसके बाद हमें क्या करना है, हम क्या करते हैं, अब ब्लू वायर से हम एक वायर ले लेते हैं और लेने के बाद हम Contactor का जो ए टू टर्मिनल है उसमें लाकर हम इस तरह से कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद अब हमें क्या करना है, अगर अब हम इसको On Off करने के लिए अगर जो ग्रीन वाला जो बटन है, जो एनओ बटन है, अगर हम इसको पुश करेंगे तो ये जो Contactor है ये ऑन हो जाएगा। अगर जो रेड वाला जो बटन, जो NC बटन है, इसको हम पुश करेंगे तो ऑन है तो ये ऑफ हो जाएगा। कुछ इस तरह से ये काम करता है। इसको हम बोलते हैं होल्डिंग, ठीक है ना, विदाउट न्यूट्रल का।
तो इस तरह से हमारा जो वीडियो है कंप्लीट हो रहा है। अगर हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। कुछ इस तरह से हम नए नए वीडियो लाते रहेंगे और आप मज़े में देखते रहिए। चलिए हम वीडियो को एंड करते हैं।